नमस्कार से तिफगल एक्स्प्रस में आपका स्वागता है मैं हूँ आपके साथ दीफक भदोरियारू करता है खावरों की और बीजापूर में सामाजिक कारी करता हूँ के साथ कई ग्रामीड बासा गुड़ा थाने पहुंचे और सार के गुड़ा एंकाउंटर के दोस्यों आपको बता रहें कि सार के गुड़ा फरजी अनकाउंटर में 190 जवानों को दो सी ठहराया गया है पूरू मुख्यमंद्रे रमन सिन सहित साथ लोगों पर नामजद यफायर कराने ठाने पहुंचे हैं उनके साथ सामाजी कारे करता हिमान्सु कुमार जी है और ग्रामीड पहुंचे हैं आप मेरे पीछे देखिए काफी संख्या में ग्रामीड यहां मौझूद थे साथा ही बाजार है आज तो अपने काम औकले भी हो गये हैं और हिमान्सु कुमार जी यहां पर उन पर याफ़ायर करने की मांग को लेकर धरने पर बैठे हैं बहराल हिमान सुकुमार्जी से बात करने की कोशिश करते हैं सर स्वागत है आपका सौराज एक्स्प्रेस में आज आप सार की खल आप सार की गुड़ा पहुंचे थे आप रुके थे रात रिवी शाम यहाँ आपने किया था आप ग्रामिलों के साथ ठाने पहुंचे हैं अधिकारी यह साथ ने बात किया कुछ बात रही हमें यह कहा गया कि वो अभी F.I.R. नहीं लेंगे क्योंकि उन्हें उपर से निर्देश की इंतजार है और हमारा यह कहना है और जो हमारी समझ है कि पुलिस अधिकारी को F.I.R. लेने में उपर के निर्देश की जरूरत नहीं होती है उसकी कर्तब है क्यार पी सी के अनुसार और सुप्रिम कोड के अनुसार एक पुलिस अधिकारी का यह कर्तब है कि वह तुरंत F.I.R. दर्ज करे बैस अच्छी है सूचना या अधत्त है इसका फैसला कोड को करना है लेकिन हमारी F.I.R. नहीं ली जा रही है और वो कह रहा है कि उपर से निर्देश लेंगे जो की नियमों के विरुद्धे हमने पूछा भी कि कौन से नियम के अनुसार आप कह रहा है कि उपर से निर्देश लेंगे तो उन्होंने कोई नियम नहीं बताया हमें तो हम यहाँ पर ग्रामीनों को नियाज लाने के लिए और कानून की हिसाब से कारवाई कराने के लिए यहाँ मैं उप्वास पर बैठा हूँ और जब तक यह F.I.R. दर्ज नहीं होगी हम यहाँ बैठे रहेंगे तो आप एक प्रेटिशन सुप्रीम कोट में दाखिल कर सकते थे क्या उस पर लगोई चार्ज करेंगे प्रेटिशन जो है वो जाएगी कंपनसेशन के लिए उनको मुआफ़े के लिए लेकिन जिन लोगों को अगर सजा दिलवानी है तो वो तो पुलिस F.I.R. से ही होगी क्योंकि दंड प्रक्रिया जो है वो पुलिस को ही करनी पड़ती है अभी जिस तरीके से अधिकारी बात कर रहे हैं देखकर लग रहा है कि यह साध लंबा कीच सकता है तो अगर यदी F.I.R. लगने डर्ज होने में कुछ दिन लगते हैं तो आपका आंदोलन कितने दिनों तक चला है क्या यह अनिस्चित कालिन बहुत लंबा जल सकता है हाँ क्यों नीच चल सकता है मैं तो मरने के लिए तयार हूं मेरा पराण चले जाए इसमें मैं हटूंगा नहीं यहां से चाहे इसमें कितना भी वक्त लगे तो यह थे इमान शुकुमार जी जिनका साफ तोर पे कहना है जो पीडित थे उनकी लड़ाई वो लड़ रहे हैं उनके न्याई के लड़ाई लड़ रहे हैं और वो यहां अनिस्चित कालिन हरताल पर तक तक बैठे रहेंगे जब तक जो साथ लोगों के खिलाप नामजद या फायर करनी की प्रकडिया है यहां पूरी नहीं की जाती है इस वक्त बासागुडा ठाने से ना पवंद दूर्गं स्वाराज एक्स्प्रेस